जय श्री राम जी, बताइए। नमस्कार सर, मैं विमल बात कर रहा हूँ। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट थी, आप यूपी के प्रधान सेवक हैं तो आप एक बार बोल देंगे चैनल सब्सक्राइब करने को?
ये नहीं सुधरेगा, कर लो भाई कर लो।
तो भैया अभी आपने जो ये क्लिप देखी डांस वगैरह की, ये किसी बारात के सीन का नहीं था, कॉलेज की फ्रेशर पार्टी का था। तो यूपी में वगैरह में यार कहीं भी डांस वगैरह, कहीं भी डीजे वगैरह लग जाता है तो ऐसा कुछ माहौल बन जाता है वहाँ पे। तो खैर अभी मेन टॉपिक जो है हमारा आज का सीएसए कॉलेज का जो है रिव्यू करना है, और इसके ऊपर भी काफ़ी रिक्वेस्ट आए थे। यूपी का नंबर वन कॉलेज है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में से, मेन चार यूनिवर्सिटीज़ हैं। पहले इसका डिस्कशन करेंगे, अगर रिक्वेस्ट आया, किसी को डिमांड हुई तो और भी कॉलेज को कवर करेंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ इस कॉलेज के बारे में। मैंने बहुत सारी रिसर्च की है और वहाँ के स्टूडेंट से पर्सनली बात करके जानकारियाँ निकाली हैं कि क्या प्लेसमेंट वगैरह होता है इस कॉलेज में, फ़ीस वगैरह कितनी है, यहाँ पे नंबर ऑफ़ सीटें कितनी हैं, और यूपी क्रेडिट का जो आपका एग्ज़ाम होता है मेन, उसके कितने कितने कट ऑफ जाते हैं, कितनी रैंक में आपकी एडमिशन यहाँ पे हो जाएगी। तो संपूर्ण जानकारी दूंगा, तो वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखिए। और अभी आपको योगी जी ने जो बताया है वो प्लीज़ कर दीजिए। तो अब आगे बढ़ते हैं इस कॉलेज के रिव्यू में। सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूँ इस कॉलेज की स्टैट्स और रैंकिंग के बारे में, ठीक है। तो काफ़ी पुराना कॉलेज है। जो कॉलेज का पूरा नाम है Chandrashekhar Azad university of agriculture and technology, Kanpur, Uttar Pradesh, जो कि यूपी में चार मेन यूनिवर्सिटीज़ हैं एग्रीकल्चर के, उनमें से आपका फर्स्ट रैंकिंग भी आते हैं स्टेट यूनिवर्सिटीज़ में से। और आईसीआर की रैंकिंग की बात करें तो ये 42 के करीब लगभग है, मुझे कंफर्म नंबर नहीं पता, एक बार आप ऑफिशियली चेक कर सकते हैं रैंकिंग के लिस्ट में। और इस्टेब्लिशमेंट डेट के बारे में बताएं तो ये फर्स्ट मार्च 1975 में ये इस्टेब्लिश हुआ था, काफ़ी पुराना हो चुका है। अभी ट्वेंटी थर्ड कन्वोकेशन यहाँ पे कंप्लीट किया गया है, ठीक है। अगर आप यूपी में ही रहते हैं, किसी और ज़िले में, और कानपुर में यहाँ पे एडमिशन लेते हैं, तो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ कॉलेज की लोकेशन और कनेक्टिविटी कैसी है यहाँ की आने की। तो एग्रीकल्चर लेन पे ये कॉलेज आता है नवाबगंज में, कानपुर, जो कि उत्तर प्रदेश में ये शहर है, वहाँ पे आपको कॉलेज सिचुएटेड है। पिन कोड जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद अगर अगर आप बस स्टैंड और रेलवे स्टेशन की बात करेंगे तो दूर से आ रहे हैं तो आप जनरली आप जो आपका सेंट्रल रेलवे स्टेशन है और पास में ही बस स्टैंड भी है, तो आठ से दस किलोमीटर की दूरी पे है कॉलेज के।
ठीक है, तो वहाँ से आप उतरेंगे तो काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी मिल जाती है ऑटो रिक्शा की, और ओला वगैरह भी चलती रहती है, तो उसकी दिक्कत आपको नहीं आएगी। उसके बाद हम देख लेते हैं कि कॉलेज कौन-कौन से कोर्सेज ऑफर करता है और कितनी नंबर ऑफ सीटें हैं और क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया रहता है। ठीक है, तो मेन चीज़ जो है कॉलेज में यूजी के लिए एलाइड ब्रांच में सभी प्रकार के कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल हैं। अगर आप BSc agriculture, horticulture, fisheries, forestry, veterinary science, animal husbandry या फिर B.tech in agriculture, dairy technology, biotechnology में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप सभी लोग के लिए यहाँ पे सीटें अवेलेबल हैं। एलिजिबिलिटी सेम है। पहले मैं कोर्स प्रोग्राम के बारे में बता देता हूँ। तो कुछ प्रोग्राम जो है मेन कैंपस आपका कानपुर का है वहाँ पे है, और कुछ कैंप दूसरे कैंपस में भी इसी यूनिवर्सिटी के कोर्सेज कराए जाते हैं। तो BSc in honours agriculture, horticulture और फॉरेस्ट्री दोनों में ये है। तीनों के लिए आपका सेम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अगर आपने बारहवीं में एग्रीकल्चर साइंस से पढ़ा हुआ है, पीसीबी से हैं, पीसीएम से हैं या पीसीएमबी से हैं, तो आप UPCATET के एग्ज़ाम में अपीयर हो सकते हैं और वहाँ पे अच्छे खासे रैंक लाके इसमें एडमिशन ले सकते हैं इन सभी कोर्सेज़ के लिए। और कुछ जो भी स्टूडेंट आईसीआर से आना चाहते हैं तो आईसीआर की भी कुछ सीटें हैं, उसके एग्ज़ाम के थ्रू भी आ, आ सकते हैं यहाँ पे। और दूसरा जो आपका प्रोग्राम ये ऑफर करते हैं बैचलर इन फिशरीज साइंस, ये जो आपका कोर्स कराया जाता है इटावा कैंपस में कराया जाता है। इसके लिए भी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आपका एग्रीकल्चर साइंस चाहिए, पीसीबी और पीसीएमबी। प्योर जो मैथ वाले बंदे हैं शायद इसमें एडमिशन नहीं ले सकते हैं। सेम सिलेक्शन क्राइटेरिया है आपका, UPCATET देना पड़ेगा, शायद इसमें आपकी ICAR-UG की सीटें नहीं हैं। वेटरनरी साइंस और एनिमल हस्बेंड्री का जो एक कोर्स होता है, अगर इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो ट्वेल्थ में आप पीसीबी, पीसीएम है, इंग्लिश इन्होंने कंपलसरी रखा हुआ है, उसमें आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो। अगर आप S C S T category से आते हैं तो forty seven point five percent इन्होंने क्राइटेरिया रखा हुआ है। ठीक है, सेम सिलेक्शन क्राइटेरिया है, UPCATET का एग्जाम दीजिए और वहाँ पे अच्छे स्कोर करिए, आपके यहाँ पे एडमिशन ले लीजिए। नंबर ऑफ सीट मैंने आपके यहाँ पे लिखी है, बट आगे मैं आपको दिखा दूंगा फ्री के लिए कितनी सीटें हैं, पेड सीट कितनी है और एनआरआई कितनी सीटें हैं और उसके लिए कितनी फ़ीस वगैरह लगती है यहाँ पे। जो भी स्टूडेंट B.tech के लिए इंटरेस्टेड हैं, B.Tech in agriculture, biotechnology and dairy technology, eligibility same है, इंटरमीडिएट होना चाहिए आपका, एग्रीकल्चर साइंस से हैं, पीसीबी से हैं, पीसीएम से हैं और पीसीएमबी से हैं, फिर भी आप ले सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट बायो वाले कंफ्यूज रहते हैं कि हम एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में ले सकते हैं बायो से, तो आप ले सकते हैं बिल्कुल एडमिशन, लेकिन आपको थर्ड सेमेस्टर तक थोड़े बहुत मैथ वहाँ पे पढ़ने पड़ेंगे। ओके, कोर्सेज क्लियर हो गए। अब मेन चीज़ आपको बता देते हैं कि जो यूजी प्रोग्राम है जहाँ यहाँ पे, उसके लिए नंबर ऑफ सीटें कितनी हैं। तो इनका प्रॉस्पेक्टस जो इस बार जारी किया गया है उसमें इन्होंने साफ-साफ बता दिया है कि कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में फ्री सीट कितनी है, पेड सीट कितनी है और एनआरआईज़ की कितनी सीटें हैं अवेलेबल और कौन-कौन से कोर्सेज़ के लिए। तो हम प्रोग्राम वाइज देख लेते हैं कितनी नंबर ऑफ सीटें हैं आप सभी लोग के लिए। तो आपका सीएसए का जो मेन कैंपस है, यूनिवर्सिटी कैंपस जो कानपुर वाला है, bsc agriculture वालों के लिए फ्री के 77 सीटें हैं, पेड वालों के लिए 25 हैं और एनआरआई के लिए 12 सीटें हैं।
फ्री में वो सारी सीटें आ जाती हैं जो नॉर्मली कॉलेज फ़ीस लगाता है कि फ्री के लिए भाई इतनी सीटें रहेंगी, और जो जेन्युइन फ़ीस रहती है कॉलेज की तरफ से वो लगाई जाती है। अगर आप उसमें एडमिशन नहीं ले पाते हैं, अगर आप पेड वाला सीट सेलेक्ट करते हैं तो आपको निर्धारित फ़ीस रहती है उससे थोड़ी ज़्यादा फ़ीस बढ़ा के देनी पड़ती है, और एनआरआई में तो उससे ज़्यादा फ़ीस देनी पड़ती है। तो टोटल जो यूनिवर्सिटी कैंपस में आपका कानपुर का bsc agriculture की सीटें 114 हैं, 114 सीटें हैं। सेम आप देख सकते हैं अयोध्या का जो यूनिवर्सिटी है उसमें 132 सीटें हैं और मेरठ वाली यूनिवर्सिटी में 117 हैं और बांदा में जो आपकी यूनिवर्सिटी है 104 सीटें हैं। तो ये बात हो कि bsc agriculture मेन मेन जो कैंपस है, जिसे अयोध्या का मेन कैंपस, मेरठ का और बांदा का जो मेन मेन कैंपस है, तो हंड्रेड से ऊपर ही सीटें हैं चारों यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस में। तो जो आपका CSA kanpur का मेन कैंपस है, इसका एक दूसरा कैंपस है लखीमपुर खीरी में, वहाँ पे आपका बीएससी एजी की 45 सीटें हैं फ्री के लिए, पेड है पंद्रह और एनआरआई की सिक्स सीटें हैं, मतलब टोटल सिक्सटी सिक्स सीटें हैं सीएसए के लखीमपुर खीरी वाले कैंपस में, ठीक है। अब ये तो बात हो गई बीएससी एजी के। और अगर आप बीएससी इन फॉरेस्ट्री करना चाहते हैं तो जो आपकी कानपुर की यूनिवर्सिटी है वहाँ पे थर्टी थ्री सीटें हैं और अयोध्या और मेरठ की जो कॉलेजेस हैं वहाँ पे एक भी सीट नहीं है बीएससी फॉरेस्ट्री की, लेकिन आपके बांदा जो कॉलेज यूनिवर्सिटी है वहाँ पे सिक्सटी टू सीटें अवेलेबल कराई गई हैं। ऐसे अगर आप बैचलर इन फिशरी साइंस करना चाहते हैं तो कानपुर की यूनिवर्सिटी जो है आपकी फोर्टी सीटें वहाँ पे, जो आपका इटावा वाला कैंपस है वहाँ पे आपको ये सीटें मिलेंगी। जो अयोध्या की यूनिवर्सिटी है वहाँ पे थर्टी वन सीटें हैं, ट्वेंटी नाइन फ्री वाली हैं और दो पेड वाली हैं, ठीक है। और जो मेरठ का कैंपस है और बांदा का, यहाँ पे एक भी सीटें नहीं हैं फिशरी साइंसेस के लिए। वैसे आप हर एक यूनिवर्सिटी का चेक कर सकते हैं, हर एक कोर्सेज़ के लिए कौन से यूनिवर्सिटीज़ में कितनी नंबर ऑफ सीटें हैं। B.tech इन एग्रीकल्चर का देखेंगे तो कानपुर की यूनिवर्सिटी जो है मेन आपकी सीएसए, वहाँ पे थर्टी सिक्स सीटें अवेलेबल हैं और जो अयोध्या में है वहाँ पे एटी सीट है और मेरठ वाले जो कैंपस है आपका फोर्टी फोर है और बांदा वाली यूनिवर्सिटी में फोर्टी सीटें हैं। तो ये जितने भी डिसिप्लिन हैं, जितने भी अलाइड ब्रांचेस हैं अलग-अलग, अलग-अलग कॉलेजेस में, अलग-अलग कैंपसेस में कितने नंबर ऑफ सीटें हैं फ्री की, पेड की और एनआरआई की, सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। ये, ये आप लिस्ट डिस्क्रिप्शन से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे ये चीज़ें मेंशन की गई है, तो इत्मीनान से आप बैठ के देख सकते हैं। तो नंबर ऑफ टोटल सीटें देखेंगे हर एक यूनिवर्सिटी में तो काफ़ी ज़्यादा है, अलग-अलग ब्रांच के मिला के, ठीक है। तो चार सौ दो हैं कानपुर में, पाँच सौ बारह हैं आपका अयोध्या में, चार सौ छियानवे सीटें हैं मेरठ वाले में और बांदा यूनिवर्सिटी में तीन सौ अस्सी सीटें हैं। तो अलग-अलग प्रोग्राम के लिए लगभग आपके दो हज़ार से लगभग सीटें अवेलेबल हैं। तो यूजी कोर्सेज़ के लिए यूपी में जो भी टॉप की यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ पे लगभग दो हज़ार सीटें हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, वहाँ पे भी अच्छी सीटें रहती हैं जो भी आईसीआर के कॉलेजेस हैं। तो ठीक ठाक अपॉर्चुनिटीज़ है, जो भी स्टूडेंट इन डिसिप्लिन में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप यूपी कैडेट के एग्ज़ाम के थ्रू इसमें आ सकते हैं, ठीक है।
तो उसके बाद मेन चीज़ जो निकल के आती है यहाँ पे यार एडमिशन लेने के लिए ICAR-UG और UPCATET का जो एग्ज़ाम होता है उसकी कट ऑफ कितनी जाती है उसके बारे में थोड़ा सा बता दो। तो यार अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीटें डिस्ट्रीब्यूट की गई हैं। तो अगर आप एससी कैटेगरी से आते हैं तो आपके लिए 21% जो सीटें हैं रिज़र्व कराई गई हैं। अगर आप एससी कैटेगरी से आते हैं तो आपके लिए 2% सीटें रिज़र्व हैं। ओबीसी वाले बंदों के लिए आपके लिए 27% सीटें रिज़र्व हैं। और जनरल कैटेगरी की बात करें तो 40% सबसे ज़्यादा इनके लिए सीटें रिज़र्व कराई गई हैं, ठीक है। ईडब्ल्यूएस में आप देखेंगे तो ईडब्ल्यूएस के लिए 10% सीटें हैं। और जो भी फ्रीडम फाइटर वगैरह हैं हमारे, अगर आप उनके घर से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए भी 2% सीटें अवेलेबल हैं। अगर कोई भी यूनिवर्सिटी के कर्मचारी हैं और उनके बच्चे वहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके लिए भी कुछ 10% सीटें रिजर्व रहती हैं। तो जितनी नंबर ऑफ सीटें थी, अगर आप जिस भी कैटेगरी में आते हैं उतने परसेंटाइल से आप मैच करके आप चेक कर सकते हैं कि आपके लिए कितनी सीटें अवेलेबल हैं उस यूनिवर्सिटी में उस कोर्सेज़ के लिए, ठीक है। तो UPCATET का जो एग्ज़ाम होता है उसके स्कोर वगैरह डिस्प्ले नहीं करते हैं, फाइनली रैंक निकालते हैं, उस रैंक के बेसिस पे वहाँ पे काउंसलिंग के माध्यम से एडमिशन हो जाता है। तो मेन जो कट ऑफ बताया गया है, अगर आप 200 रैंक के बीच में आते हैं, अंडर में आते हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके मैक्सिमम मतलब 99% चांसेस रहते हैं कि आपको एडमिशन हो जाए। और अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं और आप 600 रैंक के अंदर फाइट कर रहे हैं तो आपके भी चांसेस बन जाते हैं थर्ड राउंड तक एडमिशन मिलने के। इसमें क्या होता है कि जो मेन फ्री सीटें हैं उसमें तो मैक्सिमम पहले जो अच्छे बंदे बच्चे रहते हैं वो चले जाते हैं UPCATET वाले, और बहुत सारे बंदे UPCATET वाले आईसीआर भी दिए रहते हैं और उनके अगर अच्छे मार्क्स आ जाते हैं तो वो और भी अच्छी जो टॉप की यूनिवर्सिटीज़ हैं, एनडीआरआई करनाल और जीबी पंत यूनिवर्सिटी, जो भी टॉप की आईसीआर यूनिवर्सिटी है वहाँ पे चले जाते हैं। तो उनका स्कोर जो रहता है UPCATET में भी अच्छा रहता है और ICAR-UG में भी अच्छा रहता है। तो फर्स्ट राउंड में फ्री सीटें भी बच जाती हैं सेकेंड राउंड बच्चों के लिए। ये हर एक कैटेगरी में होता है और ये भी फिक्स नहीं कर सकते कि आप पिछला साल का कट ऑफ देख के इस बार अनुमान लगा रहे हैं कि उतना नंबर मेरा आ जाएगा तो हो जाएगा। ये हर साल डिपेंड करता है कि किस कौन से बच्चे ने कितना कंपटीशन रखा है और ये पेपर के लेवल पे डिपेंड करता है कि उस समय पे पेपर की डिफ़िकल्टी लेवल कैसी आई थी, टॉपर ने कितने मार्क्स अचीव किए हैं। एक मेरे पास लिस्ट भी है, वो मैं थोड़ा सा आपको डिस्प्ले में दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे इस लिस्ट में नाम देख सकते हैं। शायद से ये वो लिस्ट है जब मतलब चारों काउंसलिंग के बाद, स्पॉट राउंड काउंसलिंग के बाद जितने स्टूडेंट का फर्स्ट सेमेस्टर में बीएससी ऑनर्स जो आपका कोर्स है, बीएससी ऑनर्स इन एग्रीकल्चर, उनमें जित, जितने भी स्टूडेंट का यहाँ पे नंबर लगा था सभी का नाम यहाँ पे दर्ज किया गया है। लगभग नब्बे स्टूडेंट हैं इस लिस्ट में। तो आपको मैं एक रैंक दिखा देता हूँ कितने रैंक तक एडमिशन यहाँ पे मिल सकता है। तो अगर आप फर्स्ट यहाँ पे देखेंगे ओवरऑल रैंकिंग, जो जो फर्स्ट बंदा है सेकेंड रैंक वाला यहाँ पे एडमिशन लिया था, फर्स्ट वाला कहीं और शायद दिया होगा, उसी कैटेगरी रैंक थी ओबीसी, और अलॉटेड जो कैटेगरी है उसकी अनरिजर्व में आई थी, ठीक है। तो ऐसे आप सारे रैंक दे सकते हैं। ऑब्वियसली टॉप में कॉलेज आता है तो टॉप के जो 200 बच्चे होते हैं, 200 रैंक वाले, उनको आसानी से फ्री में वाले सीट मिल जाती है 70 के लगभग जितनी भी है, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा मैं पेड वाले दिखा देता हूँ कि अगर आप अनरिजर्व में पेड में आ रहे हैं तो ये आप यहाँ देख सकते हैं। तो ओबीसी कैटेगरी है इनकी, इसकी भी रैंकिंग जो गई है तीन सौ सैंतीस गई है और जनरल में आप देखेंगे पेड रैंकिंग के लिए 331 है, ठीक है। और भी जो रैंकिंग देखेंगे तो आपको इंड जो दिख रहा होगा एससी कैटेगरी का एक बंदा है जिनको 6977 रैंक पे भी एडमिशन मिला है यूपी कैटेगरी के। तो ये केवल बात कर रहा हूँ bsc agriculture के सीटों के बारे में जो आपका फ्री सीट के लिए बंदे ने इतने रैंक पे भी फाइट मारी है, ठीक है। तो अगर आप स्पॉट राउंड के लिए भी जा रहे हैं, आप उस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो आपके चांसेस रहते हैं कि आपको एडमिशन मिल जाए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट या फिर वो किसी और कोर्स के लिए एडमिशन ले लेते हैं। तो ये थोड़ा सा आपको यूपी कैडेट का एग्ज़ाम का आइडिया लग गया होगा कितनी रैंकिंग पे आपको एडमिशन मिल जाती है सीएसए में। अगर आप आईसीआर के एग्ज़ाम के थ्रू आपको अदर इसमें यूपी कैडेट से नहीं मिल रहा है और आप यूपी से हैं या फिर दूसरे स्टेट से हैं और आईसीआर के थ्रू आना चाहते हैं तो आपको रैंकिंग के बारे में आपको बताएं तो लगभग 3000 रैंक 2021 में गई थी, जो पिछले साल एडमिशन हुआ था ओबीसी वालों के लिए। तो आईसीआर में जिनके अच्छे नंबर आए होते हैं वो पहले टॉप के कॉलेज ले लेते हैं। अगर आप 5000 के अंदर हैं और आपको दूसरे कॉलेज में नहीं जाना, इसमें आना है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। 4 राउंड काउंसलिंग तक बैठिए, आपको किसी न किसी राउंड में आसानी से एडमिशन मिल सकता है। उसके बाद थोड़ा सा मैंने यहाँ यूपी कैडेट एग्जाम का सिनेरियो रखा हुआ है कि कैसे पेपर वगैरह आते हैं, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं और कौन-कौन से सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। तो मैक्सिमम लोग को आइडिया होगा, जिनको पता नहीं है तो आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट में कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, आपको बताता हूँ कि इस कॉलेज की फ़ीस स्ट्रक्चर कितनी है। तो ये आपको प्रॉस्पेक्टस में ही ये फ़ीस स्ट्रक्चर मिल जाएगी, तो वहाँ से अभी आप चेक कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ ओवरऑल जो आपकी फ़ीस लगती है फ्री सीट के लिए, मान के चलिए आपको 45,000 पर ईयर की फ़ीस लगने वाली है। इसमें आपके ट्यूशन के, एडमिशन के, जो भी आप डिपॉजिट वगैरह जमा करते हैं वो सारे फ़ीस मिला के, हॉस्टल की, लाइब्रेरी की जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस होती है सारी इंक्लूडेड रहती है। उसके अलावा आपको फूडिंग वगैरह का अलग से देना पड़ता है, ठीक है। ओवरऑल मोटा मोटी मैं आपको बता रहा हूँ अलग अलग कोर्सेज़ के लिए कितनी है, इन्होंने सारी फ़ीस यहाँ पे दी हुई है, आप चेक कर सकते हैं। तो bsc agriculture वालों के लिए मोटा मोटी आप फोर्टी, फोर्टी फाइव थाउजेंड आपको 1 ईयर में लगने वाले हैं उतनी फ़ीस। और उसके अलावा आपको यूपी गवर्नमेंट की स्कॉलरशिप भी मिल जाती है। अगर आप आईसीआर से आ रहे हैं, किसी दूसरे स्टेट से हैं, तो आपको एनटी की स्कॉलरशिप मिल जाती है 3000 पर मंथ की। अगर आप आईसीआर से हैं, यूपी से ही हैं, तो शायद आपको एनटी की स्कॉलरशिप नहीं मिलती है, ठीक है। अब यहाँ पे आप पेड सीट मैंने आपको पीछे दिखाया, पेड जो भी स्टूडेंट पेड सीट से आ रहे हैं तो उन्होंने वेबसाइट पे साफ-साफ बता दिया गया उन सभी विद्यार्थियों को जो भी आपका सामान्य फ़ीस रहता है वो फ़ीस तो लेंगे ही, उसके अलावा एक्स्ट्रा में आपको पर सेमेस्टर पर ईयर सॉरी 50,000 रुपये जमा करने पड़ेंगे, ठीक है।
और जो भी स्टूडेंट एनआरआई कोटा से हैं, मतलब कि जिनके फादर या फिर मदर कोई फॉरेन से बिलोंग करते हैं, अगर आप इंडिया में हैं और इस यूनिवर्सिटी में आ रहे हैं तो आपको वन लाख पर ईयर के हिसाब से एक्स्ट्रा फ़ीस देनी पड़ेगी उस कोर्स के लिए। तो यूजी कोर्सेज़ के लिए कुछ ज़्यादा फ़ीस नहीं है, आपको सस्ते में निपटा सकते हैं अगर आपको अच्छी खासी स्कॉलरशिप मिल जाती है। उसके बाद थोड़ा सा मैं आपको सी एस ए कॉलेज के हॉस्टल और मेस के बारे में आइडिया दे देता हूँ। कुछ ज़्यादा जानकारी मिली नहीं है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि कितने कैसा हॉस्टल की फैसिलिटीज़ है, ठीक है। तो यूजी, पीजी और पीएचडी वालों के लिए मिला के जो गर्ल्स हॉस्टल लगभग 10 से 12 हॉस्टल मिल जाएंगे। आपके जो bsc agriculture के स्टूडेंट हैं उनका हॉस्टल्स अलग है और वो अलग हॉस्टल में रहते हैं। एक रूम में दो शेयरिंग रहती है और दोनों स्टूडेंट के लिए आपको बेड मिल जाता है, अलमारी वगैरह मिल जाती है, लेकिन हॉस्टल पे आपको वाईफाई देखने को नहीं मिलता है। और जो आपकी फॉरेस्ट्री और हॉर्टी के बच्चे होते हैं एक साथ वो बैठते हैं, वो एक साथ एक हॉस्टल में रहते हैं, उनके लिए भी दो शेयरिंग है, वो व्यवस्था भी सेम है उनके लिए। यहाँ पे किसी भी हॉस्टल में आपको फ्री वाईफाई नहीं मिलता है। तो हॉस्टल जनरली यार आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में अच्छा मिल जाता है, लेकिन डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे तरीके से रह रहे हैं, क्योंकि जो संस्था है अपना, जो कुछ लोग आते हैं झाड़ू पोछा लगा के चले जाते हैं, वो आपके ऊपर रहता है कि आप कैसे उसको साफ़ सुथरा रख पाते हैं। मेस के फ़ीस के बारे में बताएं तो मेस की फ़ीस बहुत कम ही आती है, अस्सी रुपये पर डे आपको आएंगे, चालीस रुपये दोपहर का खाना, चालीस रुपये शाम को खाना, तो सौ रुपये से कम ही आते हैं पर डे के हिसाब से मान के चलिए। और फूडिंग का जो सिस्टम है वो यूपी वाला स्टाइल रहता है, जो भी यूपी के फेमस फूड है वही आपको खाने को मिलते हैं। और इस कॉलेज में स्पोर्ट्स और फेस्ट के बारे में बात करें तो स्पोर्ट्स वगैरह तो सारे अवेलेबल हैं, वेल मेंटेन्ड आपको ग्राउंड ग्राउंड मिल जाएगा। आउटडोर के सारे ग्राउंड है यहाँ पे, basketball, football, volleyball, cricket ground है। इंडोर में भी गेम मिल जाएंगे बट उतने अच्छे तरीके से मेंटेन नहीं है। और फेस्ट में उतना कुछ खास फेस्ट होता नहीं यहाँ पे, एनुअल गैदरिंग वगैरह हो जाती है नॉर्मल, और जो भी शुरुआत में फ्रेशर पार्टी वगैरह रहती है वही बस नॉर्मल पार्टी आपको देखने को मिलेगी। अ, उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा प्लेसमेंट के बारे में आइडिया दे देता हूँ। तो जो भी यार प्योरली प्लेसमेंट के लिए आना चाहते हैं तो उन तो शायद आप ना आए तभी अच्छा है, क्योंकि प्लेसमेंट होता है लेकिन वहाँ से स्टूडेंट जो फीडबैक मिला कि पैकेजेस उतने अच्छे नहीं मिलते हैं, ठीक है। इसलिए मैक्सिमम स्टूडेंट गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तरफ या फिर एमएससी या फिर किसी कैट वगैरह देकर एमबीए वगैरह में एडमिशन ले लेते हैं। तो दयाल ग्रुप की जो फर्टिलाइज़र कंपनी हर साल आती है, लगभग पिछले साल भी थी, और लगभग थ्री एल पी ए तीन लाख पर एन एम की आपको ये ऑफ़र करते हैं। पी एन आर सीट भी आई थी पिछले साल, ये भी ढाई से लेकर तीन का ही तक का ऑफ़र दे पाते हैं। कुछ जैसे चीनी मिल की एक कंपनी थी, आप देख सकते हैं, तो ये B S C, A G, M S C, M B A सभी के लिए ओपनिंग थी तो लगभग चार से साढ़े चार लाख का एल पी ऑफ़र किए थे। तो मेन रीज़न ये भी है, मतलब प्लेसमेंट तो हो जाता है, लगभग पंद्रह से बीस परसेंट स्टूडेंट का हो जाता है। मैक्सिमम स्टूडेंट इंटरेस्ट भी नहीं लेते हैं क्योंकि वहाँ पे उतना अच्छा खासा स्कोप भी नहीं देते और जो पैकेजेस ऑफ़र करते हैं वो बहुत ही कम रहते हैं। तो जो भी स्टूडेंट केवल प्लेसमेंट के लिए आ रहे हैं तो शायद आपके लिए बेटर कॉलेज नहीं हो सकता, लेकिन अगर आप पढ़ाई करने आ रहे हैं, मतलब यहाँ का माहौल अच्छा है, यहाँ से अच्छे अच्छे एलुमनी निकले हैं पी सी एस वगैरह के लिए, आई ए एस वगैरह के लिए काफ़ी तगड़ी तैयारी करते हैं यहाँ पे स्टूडेंट जाके, क्योंकि माहौल वगैरह अच्छा है और आपको आसपास शायद कोचिंग वगैरह का भी मिल जाता है। तो यहाँ पे आके रह के कोचिंग वगैरह ज्वाइन करके आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप बिंदास आइए। अब मैक्सिमम स्टूडेंट सब यही करते हैं। तो अगर आप ओवरऑल रिव्यू देखेंगे इस कॉलेज का तो दस में से शायद सेवन पॉइंट फाइव रेटिंग मिल जाए इस कॉलेज को। भले टॉप का कॉलेज है यूपी में, लेकिन स्टूडेंट का भी कुछ रिव्यू रहता है, वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर, फैकल्टी को लेकर फैसिलिटीज़ वगैरह सारी चीज़ें देखी जाती हैं ओवरऑल रिव्यू निकालने के लिए। तो बड़े-बड़े जो वेबसाइट हैं वहाँ पे अगर रिव्यू देखेंगे तो सेवन पॉइंट फाइव रिव्यूज़ मिले हैं इस कॉलेज को। तो जो भी चीज़ें मुझे पता थी, जो जानकारी मिली थी, मैंने आपको जेन्युइनली बता दी है। कुछ अगर गलती हो गई हो या फिर कुछ छूट गया हो तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। अगर इसके अलावा कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हमें आप डायरेक्टली डीएम कर सकते हैं एट द रेट TechnoVimal पे, ठीक है। ये हमारा INSTAGRAM हैंडल है। कमेंट में चीज़ें नहीं दिख पाती हैं, अगर आप वहाँ पे डीएम करके पूछेंगे तो शायद से मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई दे पाऊँ। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।